जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आज की इस क्लास में। आज की इस क्लास में हम हिंदी साहित्य से संबंधित नया टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है छंद। तो चलिए हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसमें जानते हैं कि छंद की परिभाषा क्या होती है। तो सामान्यतः जिस रचना में मात्राओं और वर्णों की विशेष व्यवस्था और उनका संगीतात्मक लय और गति की योजना होती है, उसे ही हम क्या कहते हैं, छंद कहते हैं। मुख्य रूप से किसी भी रचना में मात्रा की गणना करना और वर्णों की गणना करना क्या कहलाता है, उसका छंद कहलाता है। जिस प्रकार किसी गद्य की जो विधा होती है उसकी जो लिखने का तौर तरीका होता है वह क्या होती है, hindi vyakaran होती है। उसी प्रकार से किसी भी पद्य विधा को लिखने का जो तौर तरीका होता है वह क्या कहलाता है, उसका छंद कहलाता है। तो जब हम किसी भी रचना में मात्राओं की गणना करते हैं और उसमें वर्णों की गणना करते हैं तो उसी को हम क्या कहते हैं, छंद के नाम से जानते हैं। छंद से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु। सबसे पहला बिंदु है कि ऋग्वेद के पुरुष सूक्त के नवे छंद में छंद की जो उत्पत्ति हुई है वह किससे बताई गई है, ईश्वर से बताई गई है। कहने का अर्थ है कि जो हमारा अर्थ है, जो हमारा वेद है, और वो वेद कौन सा है हमारा, और ऋग्वेद। ऋग्वेद का जो पुरुष सूक्त है और वो उसमें जो नवे नंबर का जो छंद है उसमें छंद की उत्पत्ति का श्रेय ईश्वर से बताया गया है। अगला बिंदु है इसमें कि जो लौकिक संस्कृत है, लौकिक संस्कृत में छंदों का जो जन्मदाता है उसमें वाल्मीकि जी को छंदों का जो दाता है वह माना गया है, जन्मदाता। ठीक है। अगला बिंदु है कि छंद शास्त्र को हम पिंगल शास्त्र के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि पिंगल नाम के जो ऋषि थे उनके द्वारा पहली बार छंद का विस्तृत रूप से विवरण किया गया था, इसलिए हम छंद शास्त्र को पिंगल शास्त्र के नाम से या इसका एक अन्य नाम होता है छंद सूत्रम के नाम से भी क्या करते हैं, इसे हम जानते हैं। तो इतनी बात आपको इसमें याद रखना है। अब आगे है इसमें छंद के अंग या फिर अवयव। मुख्यतः छंद के जो अंग या अवयव होते हैं उनकी जो कुल संख्या होती है कितनी होती है, आठ, जिन्हें हम एक एक करके क्रमवार तरीके से पढ़ेंगे। सबसे पहला जो इसका अंग है उसका नाम है चरण।
चरण क्या होते हैं? जब भी हमें कोई छंद लिखा जाता है, जब कभी भी किसी काव्य की रचना की जाती है, तो उसके जो पंक्तियाँ होती हैं या उसके अंदर जो पद होते हैं उन्हीं को हम क्या कहते हैं? चरण के नाम से जानते हैं। जैसे आपने एक काव्य सुना होगा कि रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे, मोती मानस चून। मान लो कि यहाँ पे ये लिखा हुआ है, तो यहाँ से यहाँ तक का जो पहला पद होगा उसको क्या बोलेंगे अपन? चरण। यहाँ से यहाँ तक का ये क्या होगा हमारा चरण। यहाँ से यहाँ तक का ये भी क्या होगा चरण, और यहाँ से यहाँ तक का ये भी क्या होगा हमारा चरण। तो छंद में कुछ पंक्तियों का समूह होता है और उन पंक्तियों के समूह को ही हम क्या कहते हैं? चरण कहते हैं। और प्रत्येक पंक्ति में समान वर्ण या मात्राएं उपस्थित होती हैं। ये छंद के हम प्रकार के बारे में करके पढ़ेंगे, ठीक है। तो प्रायः जो चरण होते हैं उनकी जो कुल संख्या होती है कितनी होती है? चार होती है। और ये जो चार चरण होते हैं मुख्य रूप से दो भागों में बटे होते हैं। पहला होता है हमारा इसमें समचरण और दूसरा होता है हमारा इसमें विषम चरण। यदि मैं या यहाँ पर इनको संख्या में अंकित करके लिखूं तो यहाँ पर संख्या आएगी हमारी पहली, ये होगी हमारी दूसरी, ये होगी तीसरी और ये कौन सी होगी चौथी। तो एक और तीन संख्या कैसी है? विषम। दो और चार की संख्या है सम। तो दो और चार पर आने वाले जो पद होंगे उनको हम समचरण के नाम से जानते हैं और एक और तीन के स्थान पे आने वाले पदों को हम विषम चरण के नाम से जानते हैं। तो सामान्यतः चरणों की संख्या यदि आपसे परीक्षा में पूछता है कितनी होती है तो आंसर हमें क्या करना है? चार करना है। लेकिन दो छंद ऐसे होते हैं जिनमें चरणों की संख्या कितनी होती है? छह होती है। वह कौन कौन से होते हैं? पहला होता है कुंडली, कुंडलियाँ और दूसरा होता है छप्पय छंद। इन दो छंदों में जो चरण होते हैं उनकी संख्या कितनी होती है? छह। और बाकी शेष सभी छंदों में चरणों की जो संख्या होती है वह कितनी होती है? चार होती है। तो ये बात हमें इसमें याद रखना है। छंद का दूसरा अंग है वर्ण। सामान्यतः वर्ण क्या होता है? ध्वनि की मूल इकाई क्या होती है? वर्ण होती है, जिसके व्यवस्थित क्रम को या समूह को हम क्या कहते हैं? वर्णमाला कहते हैं। बेसिकली जो हिंदी में जो कुल वर्ण है उनकी संख्या कितनी होती है? बावन। और इनके व्यवस्थित क्रमबद्ध समूह को हम क्या पढ़ते हैं? वर्णमाला कहते हैं। तो वर्णों में मुख्य रूप से दो प्रकार के वर्ण हमको देखने में मिलते हैं। पहला जो होता है वह कौन सा होता है? लघु वर्ण। और दूसरा क्या होता है हमारा? गुरु वर्ण।
जो कि हम छंद शास्त्र में प्रयोग करते हैं। यदि किसी भी वर्ण में छोटी वाले स्वर की मात्राएं लगी हैं, छोटा आ लगा है या छोटी ई की मात्रा है, छोटा उ की मात्रा है या फिर रे ऋषि की मात्रा है, तो उसे अपन बोलते हैं लघु वर्ण। और यदि किसी भी वर्ण में मुख्य रूप से बड़ा आ की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा, बड़ा उ का मात्रा, उसके बाद ए एड़ी, ए ऐनक, ओ ओखली और औ औरत, और यदि ये मात्राएं लगी हुई हैं तो हम उसे बोलते हैं गुरु मात्रा। ठीक है, अब आगे है इसमें छंदों का तीसरा अंग, जिसे हम मात्रा के नाम से जानते हैं। मात्राएं क्या होती हैं कि वर्णों के उच्चारण में जो समय लगता है, जैसे हमने बोला का, तो का में जो समय निकल रहा है आ, तो वह क्या कहलाएगी, उसकी मात्रा कहलाएगी। तो उसी को हम क्या कहते हैं, मात्रा कहते हैं। अर्थात लघु वर्ण की जो मात्रा होती है उसकी संख्या होती है एक, और जो गुरु वर्ण की मात्रा होती है उसकी संख्या कितनी होती है, दो। लघु वर्ण की मात्रा को हम खड़ी पाई से दर्शाते हैं। ये संकेत जो होता है इसको आप क्या पढ़ते हैं, खड़ी पाई। और जो गुरु मात्रा होती है उसके जो संकेत होता है वो ऐसा होता है, एस जैसा, और इसकी संख्या कितनी होती है, दो होती है। तो सामान्यतः किसी भी छंद में जो शब्द होते हैं उनमें जो मात्राएं लगी होती हैं वो मुख्यतः दो प्रकार की होती हैं। एक होती है लघु मात्रा और दूसरी क्या होती है हमारी दीर्घ मात्रा। इन दोनों मात्राओं को हम किसी भी शब्द में लगाने का जो प्रक्रिया होता है उसको हम समझ लेते हैं। किसी भी छंद में मात्रा को जो गिनने का तरीका होता है उससे जो संबंधित नियम होता है हम उसके बारे में बात करते हैं। यदि हमारे सामने एक इस प्रकार का वर्ण लिखा जाए जिसमें छोटा आ की मात्रा हो या छोटी ई की मात्रा हो, छोटा उ की मात्रा हो या फिर रे ऋषि की मात्रा होती है, तो इसको हम क्या कहते हैं, लघु मात्रा कहते हैं। ठीक है, और इसका जो संकेत होता है कितना होता है, खड़ी पाई। और यदि आप इसको संख्या में गिनेंगे तो ये मान कितना निकाल के देगी आपको मात्रा में, एक मात्रा। कितनी मात्रा होती है इसकी, एक मात्रा। और यदि हम किसी भी शब्द के अंदर हमें इस प्रकार से मात्राएं मिल जाएं, बड़ा आ हो या फिर बड़ी ई हो, बड़ा उ हो, ए ड़ी हो, ऐ ऐनक हो, ओ हो, औ हो, तो उसको हम कहते हैं दीर्घ मात्रा। और दीर्घ मात्रा का ही दूसरा नाम होता है गुरु मात्रा, और इसका जो संकेत होता है वह एस होता है। और इसकी जो संख्या होती है वह कितनी होती है, दो मात्रा। अब हम प्रश्नों की सहायता से इसको समझते हैं। सबसे पहले उदाहरण नंबर एक हम इसमें लिखते हैं।
इसे उदाहरण यहाँ पे लिखा है मैंने कि नमन शब्द में, नमन शब्द में कितनी मात्रा है। ये हमारा एक क्वेश्चन हो गया नमन, ठीक है। तो ना में लगा हुआ है छोटा अ की मात्रा, छोटा अ की मात्रा मतलब लघु मात्रा, मतलब एक खड़ी पाई आएगी। माँ में फिर छोटा अ की मात्रा मतलब फिर से एक खड़ी पाई आएगी। ना में फिर से छोटा अ की मात्रा, फिर से क्या आएगी, खड़ी पाई। तो नमन शब्द में जो कुल मात्राएं होंगी उनकी संख्या कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। ये हो जाएगा इसका पहला एग्जाम्पल। दूसरे एग्जाम्पल की जब हम बात करते हैं, यदि मैंने यहाँ पर लिख दिया पंच परमेश्वर शब्द में कितनी मात्रा है, तो जब हमें किसी भी शब्द में किसी भी वर्ण के ऊपर ये बिंदी लगी मिल जाए तो उस वाले वर्ण में हमेशा कितनी मात्राएं होती हैं, दो मात्राएं होती हैं। उसके बाद चा में लगा है छोटा आ की मात्रा, तो इसमें होगी एक मात्रा। पा में लगी है छोटा आ की मात्रा, एक मात्रा। रा में छोटा आ एक मात्रा। माँ में एक ही मात्रा है और एक ही मात्रा में कितनी मात्राएं होती हैं, दो मात्रा। आधे वर्ण की कभी भी कोई मात्रा नहीं लगाई जाती है, परंतु आधे वर्ण से ठीक पहले वाले वर्ण में दो मात्राएं होती हैं और यहाँ पहले से ही दो मात्राएं हैं। वा में एक मात्रा, रा में एक मात्रा। सभी को काउंट करें, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। तो परमेश्वर शब्द में कुल मात्राओं की संख्या कितनी हो जाएगी, नौ के बराबर हो जाएगी। यदि हम बात करें तीसरे उदाहरण की, स्वल्प, स्वल्प शब्द में कुल कितनी मात्रा है। यदि हमारे पास कोई आधा वर्ण है तो उस आधे वर्ण की कभी भी कोई भी मात्रा नहीं गिनी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लगा दिया क्रॉस। अब हम बात करते हैं वाह, तो वाह में लगा है छोटा आ, तो मैंने आपसे बताया है, मैंने आपको बताया है कि छोटे आ की मात्रा में हमेशा कितनी मात्रा लगाई जाती है, एक। फिर आगे बढ़ेंगे तो ला, ला कैसा है, आधा, तो इसकी कोई भी मात्रा नहीं होती है। अब यहाँ पे जो नियम हमें याद रखना है वो आपको ध्यान रखना है, जब कभी भी आपको आधा वर्ण देखने को मिलता है और आधे वर्ण के ठीक पहले कोई वर्ण हो, देखो इधर सा था लेकिन सा के पहले कोई वर्ण नहीं था, तो इसलिए हमने यहाँ पर इस पर कोई चर्चा नहीं की। परंतु यदि आधे वर्ण के ठीक पहले वाले वर्ण में कोई भी मात्रा लगी हो, चाहे वो एक लगी हो या फिर दो लगी हो, तो हमेशा आपको याद रखना है वहाँ पे मात्राएं कितनी होती हैं, दो मात्रा होती हैं। एक मात्रा है तो उसको काट दें, दो है तो दो ही लिखी रहने दें, यदि एक है तो उसको कितना करेंगे आप, काट कर दो करेंगे, ठीक है। उसके बाद आगे बात करते हैं प, तो पा में कितनी मात्रा हो जाएंगी, एक।
तो जब हम इसको गिनेंगे तो आधे सा में कोई मात्रा नहीं है, वा में पहले थी एक, इस ला के ठीक पहले वाले वर्ण में दो मात्राएं, ला की कोई मात्रा नहीं, पा में छोटा की मात्रा मतलब एक मात्रा, कुल मात्राओं की संख्या कितनी हो जाती है यहाँ पर तीन के बराबर। तो इस तरह हम जान सकते हैं कि किसी भी शब्द में हम किस प्रकार से मात्राओं की गणना करते हैं। एक एग्जाम्पल और हम इसका समझ लेते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है ओजस्विनी शब्द में कुल कितनी मात्राएं हैं, तो ओ मतलब ओ, ओ की मात्रा, दीर्घ मात्रा मतलब संख्या कितनी हो जाएगी दो, ज में छोटा की मात्रा एक मात्रा, सा में कोई मात्रा नहीं होती है, लेकिन आधे वर्ण के ठीक पहले वाले वर्ण में हमेशा कितनी मात्रा होती है दो मात्रा, तो ये एक वाली क्या कर देंगे आप, काट देंगे। वा में है छोटा की मात्रा मतलब एक मात्रा, ना में लगी है बड़ी ई की मात्रा मतलब दीर्घ अर्थात दो मात्रा। तो ओजस्विनी जो शब्द है इसमें कुल मात्रा हो जाएंगी दो, दो दूनी चार, दो तीन छः और एक कितना हो जाएगा हमारा सात, सात इसका क्या हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अब हम इसमें छंदों का जो अगला अंग है क्रम, उसके बारे में बात करते हैं। क्रम क्या होता है, जो भी हमने पीछे वर्ण पढ़े या हमने जो भी शब्दों में अलग-अलग मात्राएं लगाई हैं, तो वर्ण या फिर मात्रा की व्यवस्था जो हम करेंगे उस व्यवस्था को ही क्या कहा जाता है, क्रम कहा जाता है। जैसे राम कथा मंदाकिनी चित्रकूट चित्रचारु के दोहे के चरण को चित्रकूट चित्रचारु राम कथा मंदाकिनी रख दिया जाए तो सारा क्रम क्या हो जाएगा, बिगड़ जाएगा। मतलब इस चीज़ को यदि आगे रख दें और आगे वाले को पीछे रख दें तो इस पूरे छंद का जो क्रम होगा वह क्या हो जाएगा, बिगड़ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से क्या होता है, जब भी किसी भी छंद में हम जो वर्णों को लिख रहे हैं या उनकी जो मात्राओं को लगा रहे हैं, उन दोनों की क्रम को या उनकी जो व्यवस्था का जो क्रम होता है उसी का नाम क्या होता है, क्रम होता है। छंद का अगला अंग है यति। यति का शाब्दिक अर्थ होता है विराम या फिर ठहराव। बेसिकली इसमें होता क्या है, जब हम किसी भी छंद को लगातार पढ़ते हैं तो पढ़ते समय बीच में सांस लेने के लिए हमें थोड़ा बहुत रुकना होता है। तो रुकने के लिए कई बार क्या करते हैं, हम छंद के बीच वाले स्थानों में थोड़ा सा अल्प विराम लगा लेते हैं बीच बीच में, और लास्ट में एक पूर्ण विराम लगा लेते हैं। कई बार क्या करते हैं, दोहरा पूर्ण विराम लगा लेते हैं। तो इसी का नाम क्या होता है, यति होता है। ऐसा आपने देखा होगा कि एक चरण ये लिखा हुआ है, फिर यहाँ पे यूज़ कर लिया इन लोगों ने कॉमा, फिर दूसरे चरण ये लिखा है, एक लगा लिया पूर्ण विराम, फिर तीसरा चरण है, फिर कॉमा लगा लिया, फिर चौथा चरण है और फिर क्या लगा लिया इसमें, दोहरा पूर्ण विराम लगा लिया। तो ये जो कॉमा लगे हैं और यहाँ पे जो पूर्ण विराम लगे हैं, इनका ही नाम क्या होता है, यति होता है। तो छंदों को पढ़ते समय बीच बीच में कुछ स्थान रुकना पड़ता है। इन्हीं विराम चिन्हों को, इन्हीं विराम स्थलों को हम यति कहते हैं। सामान्यतः छंद के चार चरण होते हैं, ये बात मैंने पीछे आपको बता दी है, ठीक है। और प्रत्येक चरण के अंत में क्या होती है, ये चरण का अंत, तो अंत में क्या होती है, यति। ये चरण का अंत, ये रहा यति। तो इस प्रकार से आपको याद रखना है कि यति क्या होती है। छंद का अगला अंग है गति। गति का अर्थ होता है लय प्राप्त करना, अर्थात छंद को पढ़ते समय मात्राओं के लघु अथवा दीर्घ होने के कारण जो विशेष प्रकार की स्वर लहरी उत्पन्न होती है या स्वर लहर उत्पन्न होती है, इसको काट के लिखेंगे आप, स्वर लहर उत्पन्न होती है, तो उसे ही हम क्या कहते हैं, गति कहते हैं। जब हम रामायण का कथा या रामायण जी बांचते हैं तो उस समय उनके जो काव्य की जो रचनाएं होती हैं उनको जब हम पढ़ते हैं तो एक समान गति मिलती है, पढ़ते समय एक लय सी बन जाती है, तो उसी लय का नाम क्या होता है, गति होता है, ठीक है। छंद का अगला अंग है तुक। तुक का क्या अर्थ होता है, जब भी हम किसी छंद के प्रत्येक चरण की बात करते हैं और प्रत्येक चरण का सबसे आखिरी वाला भाग, अंतिम भाग, तो अंतिम भाग में स्वर या व्यंजन की समानता को हम क्या कहते हैं, तुक कहते हैं। पीछे पढ़ते समय सबसे आखिरी में एक समान स्वर या व्यंजनों का प्रवाह होता है, उसी को क्या बोलते हैं अपन, तुक कहते हैं। और जिन छंदों में तुक नहीं मिलता है उन्हें अतुकांत कहते हैं, और जिन छंदों में तुक मिल जाता है उन्हें तुकांत कहते हैं। जैसे रहीमन पानी राखिए, तो इसमें क्या आ रहा है आखिरी में, राखिए। बिन पानी सब सून, तो पीछे वाले में क्या आ रहा है, सून। पानी गए ना ऊब रे, तो इसमें आ रहा है रे। मोती मानस चून, तो आखिरी में क्या आ रहा है, चून। तो पहले चरण में ए, तो इसके तीसरे चरण में भी क्या है, ए, तो दोनों में समानता है। यहाँ पे ऊपर चून सून आ रहा है, नीचे वाले में क्या आ रहा है, चून। तो इन दोनों में क्या हो रही है, तुक मिल रही है, इसलिए ये क्या कहलाएगा हमारा, तुकांत कहलाएगा। ठीक, अब आगे है इसमें छंद का सबसे अंतिम अंग, जिसे हम गण के नाम से जानते हैं। गण क्या होता है, तीन वर्णों का जो समूह होता है उसी को हम क्या कहते हैं, गण कहते हैं। और गणों की जो संख्या होती है वह कितनी होती है, आठ होती है कुल। कितने गण होते हैं हिंदी के जो छंद शास्त्र में, तो आंसर क्या हो जाएगा, आठ। और ये जो आठ गण होते हैं वह मुख्य रूप से इस ट्रिक के माध्यम से पढ़े जाते हैं, जिसमें लिखा है या माता, राज, भान, सलगा। तो इनके शुरुआत के जो पहले पहले हैं यहाँ तक आठ, तो वही हमारे क्या कहलाते हैं, गण कहलाते हैं। जैसे पहला वर्ण है या, तो क्या लिखेंगे गण का नाम, यगण। दूसरा क्या है माँ, माँ छोटा यूज करेंगे तो क्या हो जाएगा, मगण। तीसरा क्या है त, तो नाम क्या हो जाएगा, तगण। इसी प्रकार से रा से रगण, जा से जगण, भा से भगण, ना से नगण, सा से सगण। उसके बाद आगे ऊपर लिखा हुआ है कि तीन वर्णों का समूह। सबसे पहले लिखेंगे आप यगण। यगण का तीन वर्णों का समूह या से य, मा, ता, ये य, मा, ता। फिर माँ से तीन, माँ से तीन बनाएंगे तो मा, ता, रा। उसके बाद ता से तीन बनाएंगे त, रा, ज। तो जिस वर्ण से जिस गण की शुरुआत हो रही है उसके बाद ठीक तीन वर्णों को आप जोड़ दें तो वो हमारा क्या कहलाएगा, उस गण का उदाहरण कहलाएगा। जैसे या छोटा है तो एक मात्रा, माँ बड़ा है तो दो मात्रा, ता बड़ा है तो दो मात्रा। तो जब हम किसी भी गण को लिख रहे हैं तो यदि उसमें इस तरह की मात्राएं लगी हैं तो उसको हम बोलते हैं यगण। यहाँ पे उदाहरण लिखा है माँ ता रा, तो माँ में भी दो मात्रा, ता में भी दो मात्रा और रा में भी कितनी मात्रा है, दो मात्रा है। तो ये जो गण होता है इसका नाम क्या हो जाएगा, मगण नाम हो जाएगा। इसी प्रकार से तराज, उसी प्रकार से रगण का राजभा, ठीक है। और आगे इसी प्रकार से हम कुल आठ जो हमारे गण होते हैं उनको एक एक करके पढ़ सकते हैं। जैसा कि मैं नीचे कर दे रहा हूँ, आप इनको देख लीजिए। जैसे सा का लिखा है स ल गा, तो सलगा में सा छोटा है इसलिए एक मात्रा है, ला छोटा है एक मात्रा है, गा बड़ा है तो दो मात्रा है। तो जब हम किसी भी छंद में आई आई ऐसा आता है तो उसको अपन क्या बोलते हैं, सगण कहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने इसमें छंद की परिभाषा पढ़ी और छंद के जो अंग होते हैं उनके बारे में जाना। चलिए अब हम इसमें आगे बढ़ते हैं। अब हम इसमें छंद के भेद के बारे में चर्चा करेंगे। तो छंद के जो भेद होते हैं सामान्यतः दो प्रकार के होते हैं जो कि हमारे सिलेबस में दिए हुए हैं, ठीक है। तो पहला छंद है मात्रिक छंद और दूसरा छंद है वर्णिक छंद। तो सबसे पहले हम मात्रिक छंद के बारे में बात करते हैं। ऐसा छंद जिसमें मात्रा की गणना होती है, या फिर जो छंद मात्रा की गणना पर क्या होता है, आधारित होता है, उसी का नाम क्या होता है, मात्रिक छंद। इसी को आप एक अन्य परिभाषा के नाम से भी जान सकते हो, जिनमें केवल लघु मात्रा और दीर्घ मात्रा या फिर गुरु मात्रा की क्या की जाती है, गणना की जाती है, उसी को अपन क्या बोलते हैं, मात्रिक छंद कहते हैं। और ये जो मात्रिक छंद होता है वह आगे चलकर तीन भागों में बढ़ जाता है। तो मात्रिक छंद के भी कितने प्रकार होते हैं, तीन प्रकार होते हैं।
सबसे पहला है इसमें सममात्रिक छंद। सममात्रिक छंद का क्या मतलब होता है कि ऐसा छंद जिसके प्रत्येक चरण में मात्राएं की संख्या जो होती है वह क्या होती है, समान होती है। जैसे जब हम चौपाई की बात करते हैं तो चौपाई का जो पहला चरण हो गया ये, दूसरा चरण हो गया ये, फिर पूर्ण विराम, तीसरा चरण, चौथा चरण और ये डबल पूर्ण विराम। तो इसमें होती है सोलह मात्रा, इसमें भी सोलह मात्रा, इसमें भी सोलह मात्रा, इसमें भी सोलह मात्रा। ऐसा छंद जिसके प्रत्येक चरण में एक समान मात्राएं होती हैं उसी को अपन क्या कहते हैं, सममात्रिक छंद कहते हैं। और कुछ जो सममात्रिक छंद हैं वह कौन कौन से हैं, एक होती है चौपाई, दूसरी है गीतिका और तीसरी क्या है हमारी हरि गीतिका। ठीक है, आगे दूसरा है इसमें अर्ध सममात्रिक छंद। अर्ध का मतलब होता है आधा, सम का मतलब होता है समान और मात्रिक का मतलब होता है मात्रा। ऐसा छंद जिसमें आधी मात्राएं क्या होती हैं, समान होती है। कहने का मतलब ये हो गया हमारा पहला चरण, ये दूसरा चरण, तीसरा चरण और ये चौथा चरण। यदि किसी भी छंद में पहले और तीसरे चरण की जो मात्राएं हैं वह कैसी हो जाएं, समान हो जाएं। और यदि किसी भी छंद के दूसरे और चौथे चरण की मात्राएं आपस में कैसी हो जाएं, समान, मतलब आधे आधे चरणों की मात्राएं एक जैसी हो जाती हैं, तो उसी को अपन बोलते हैं अर्ध सममात्रिक छंद, जैसा कि परिभाषा में लिखा हुआ है, जिसमें छंद की आधी मात्राएं समान होती हैं, अर्थात पहले और तीसरे चरण और दूसरे व चौथे चरण की मात्राएं समान होती हैं, उसी को अपन अर्ध सममात्रिक छंद कहते हैं। जैसे दोहा, सोरठा, उल्लाला इत्यादि। इसी में अपना आएगा रोला। ठीक है, जो जितने भी मैंने छंदों के नाम लिखे ये सभी छंद किसमें आते हैं, हमारे अर्ध सममात्रिक छंद में लिखे जाते हैं। तीसरा जो छंद का प्रकार है इसमें वह है विषम मात्रिक छंद। ऐसा छंद जो अलग-अलग छंदों को योगफल से मिलके बना होता है। जैसे हम बात करते हैं कुंडली की, तो जो कुंडली छंद होता है यह दोहा छंद को जोड़ के और रोला छंद को आपस में जोड़कर बनाया जाता है। तो ऐसा छंद जो दो अलग-अलग छंदों के योग से मिलके बनता है उसी छंद का नाम होता है विषम मात्रिक छंद। ठीक है, और इसमें जो मात्राएं होती हैं उनकी संख्या भी क्या होती है, अलग-अलग होती है। जैसे कुंडली छंद और छप्पे छंद, ये दोनों ही छंद क्या होते हैं, अपने आप में एक तरह के विषम मात्रिक छंद होते हैं। ठीक है, अब आगे है इसमें वर्णिक छंद। वर्णिक छंद क्या होते हैं? ऐसे छंद जिनमें वर्णों की क्या की जाती है? गणना की जाती है। अभी पीछे हमने क्या पढ़े थे? मात्रिक छंद, जिनमें हम मात्राओं को गिन रहे थे, परंतु अब हम वर्ण छंद में वर्णों की गणना करेंगे। तो वर्णों की गणना करने वाले जो छंद होते हैं उन्हें हम वर्णिक छंद कहते हैं। वर्णिक छंद का ही एक अन्य नाम होता है वर्णव्रत छंद या फिर वर्णिक छंद। ये दो नाम भी हैं जो आपको इसमें याद रखना है। अब वर्णों की गणना होती कैसे है वो और आप इसमें जान लीजिए। जैसे मैंने लिख दिया यहाँ पे कमल। कमल शब्द में कितने वर्ण हैं? तो का, का में निकला है छोटा आ की मात्रा, तो ये हो जाएगा हमारा एक वर्ण। माँ, माँ में निकली है छोटा आ की मात्रा, मतलब एक और वर्ण। ला, ला में लगा है छोटा आ की मात्रा, तो ये एक और वर्ण हो गया। अर्थात जब हम किसी भी व्यंजन के साथ में कोई स्वर की मात्रा लगा देते हैं तो वह अपने आप में एक वर्ण कहलाता है। तो कमल शब्द में कुल वर्णों की संख्या कितनी हो जाएगी? तीन हो जाएगी। एक अन्य उदाहरण की सहायता से हम इसको समझते हैं। जैसे लिख दिया इसने, रमेश में कुल कितने वर्ण हैं? तो रा में एक स्वर निकला है छोटा, तो एक वर्ण। माँ में एक ही मात्रा लगी है, मात्रा भले ही कोई सी भी लगी हो, बस उसमें मात्रा होना चाहिए, तो ये भी हमारा एक वर्ण हो जाएगा। और शाह में भी एक लगा है, तो रमेश में भी कुल कितने वर्ण हैं हमारे? तीन वर्ण हैं। यदि हम बात करें एक अन्य शब्द की, स्वल्प, तो स्वल्प में कुल कितने वर्ण हैं? तो स्वल्प में ये स्व कैसा है? आधा, तो आधे वर्ण में कोई भी वर्ण नहीं होता है क्योंकि इसमें मात्रा नहीं लगी है। वा में लगी है छोटा की मात्रा, इसमें एक वर्ण होगा। ला में कोई मात्रा नहीं है तो इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी वर्ण नहीं होगा। पा में एक मात्रा है तो इसमें एक वर्ण का नाम होगा। तो स्वल्प में कुल वर्णों की संख्या कितनी हो जाएगी? दो। तो इस प्रकार से आज की इस क्लास में हमने छंद, छंद की परिभाषा और छंद के जो मुख्य आठ अंग होते हैं हमने उसके बारे में चर्चा की। साथ ही साथ हमने इसमें जाना कि छंद के प्रकार कितने होते हैं। ठीक है, तो आज की क्लास से संबंधित जो पीडीएफ है वह आपको Telegram Channel पर प्रोवाइड करा दी जाएगी। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, वहाँ पे क्लिक करके Telegram Channel को ज्वाइन करें और वहाँ से पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।